नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ आटे के लड्डू बनाने की रेसिपी। इसमें हमने ना ही मावा यूज किया है और ना ही कोई मिल्क पाउडर, और इसे बनाने के लिए ना ही हमने चाशनी का यूज किया है। बहुत ही आसान तरीके से ये लड्डू बनाने वाले हैं, जिसे बिगनर भी बहुत ही आसानी से ये लड्डू बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले हम गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे और इसमें हम डालेंगे एक कप गेहूं का आटा। ये वही आटा है जिससे हम रोज चपाती बनाते हैं। इसको हमें अच्छे से छान के ले लेना है। इस समय पे गैस के आंच को बिल्कुल स्लो पे रखेंगे और इसको हम अभी लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। अभी हम इसमें घी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। जब इसमें हल्का कलर आने लगे तब हम इसमें घी डालेंगे। जब इस तरह से हम आटे को भूनेंगे तब हमको घी थोड़ा कम लगेगा, इसीलिए मैं इसको इसी तरह से भून रही हूँ। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच सूजी। सूजी से हमारे लड्डू बहुत ही दानेदार बनेंगे और ये मुंह में चिपकेंगे नहीं, इसलिए अभी हम सूजी का इस्तेमाल कर रहे हैं। और यहाँ पर मैं बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो मोटी वाली सूजी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। सूजी और आटे को हम बहुत ही अच्छे से भून लेंगे स्लो आंच पर चार से पाँच मिनट के लिए। शुरुआत से लेके अब तक करीब पाँच मिनट हो चुका है और आप यहाँ पर देख सकते हैं आटे का कलर काफी चेंज हो चुका है। जब इस तरह से आटे का कलर चेंज हो जाए तब हम इसमें घी डालेंगे। मैंने यहाँ पर आधा कप घी लिया है और आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने मेल्ट करके लिया है। आपको भी इसी तरह से घी को मेल्ट करके लेना है। और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा घी डालेंगे। मैंने अभी तीन चम्मच घी डाल के अच्छे से अभी मैं इसको भून लूंगी और जैसे जैसे हमको घी लगेगा उतना ही हम डालेंगे, ज़्यादा घी का इस्तेमाल नहीं करेंगे हम इसमें। फिर से हम आटे में दो चम्मच घी डालेंगे और इसको हम लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे स्लो आंच पर। शुरू से लेके अब तक करीब सात मिनट हो रहा है और अब हम इसमें डालेंगे भुने हुए चने का आटा। इस आटे को मैंने घर में ही बना के रेडी किया है। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप भुने हुए चने लिए हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से आते हैं। ये बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाएंगे। इस चने का अभी हमें पाउडर बना के रेडी करना है। इसके लिए मैंने ये छोटा वाला मिक्सर का जार लिया है। इसमें हम डाल देंगे ये चने। भुने चने को हमें बहुत ही अच्छे से पीस लेना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से पीस के रेडी किया है मैंने। अब हम इस आटे को बहुत ही अच्छे से छान लेंगे। छानने के लिए मैंने एक छोटी वाली छाननी ली है, उससे हम आटे को अच्छे से छान लेंगे। देखिए इस तरह से मैंने छान के रेडी किया है आटा और ये जो ऊपर आया है इसको आप फिर से एक बार पीस सकते हैं।
एक कप दाल से जितना भी आटा बना था वो मैंने सारा यहाँ पर यूज़ किया है। चने की दाल है जो पहले से ही भुनी हुई रहती है, उसको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा भुनने के लिए। और जो हमने गेहूं का आटा डाला है वो भी अच्छे से भुन चुका है। अभी अभी इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा भुनने के लिए। इसी तरह से अभी हम थोड़ा थोड़ा घी डालेंगे आटे में और इसको हम स्लो आंच पर अच्छे से भून लेंगे। आटे का कलर काफ़ी चेंज हो चुका है, आप साइड में देख सकते हैं पहले कितना वाइट था आटा और अभी बहुत ही अच्छे से ये भून चुका है। अब जो जितना हमने आधा कप घी लिया था वो हम सारा डाल देंगे आटे में। घी को हम अच्छे से अभी आटे में मिक्स करेंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से। और अब हम इसमें डालेंगे आधा कप दूध के ऊपर की मलाई। इसी से हमारे जो लड्डू का टेस्ट है बिल्कुल मावे की तरह आएगा। दूध के ऊपर की जो मलाई है वो आप फ्रेश इस्तेमाल कीजिए। तीन दिन की मलाई आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर मलाई यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप इसकी जगह पर मिल्क पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर मिल्क पाउडर का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप इस टाइम पे मिल्क पाउडर मत डालिए। मैं आपको बाद में बताती हूँ कि आपको कब डालना है मिल्क पाउडर। फिर से हम इस आटे को दो मिनट के लिए इसी तरह से चलाते रहेंगे। जो हमने मलाई डाली है वो पूरी तरह से आटे में सूख चुकी है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट। यहाँ पर मैंने काजू और बादाम डाले हैं और डालूंगी थोड़े से पिस्ता कटे हुए। इसको भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे आटे में। मलाई का इसमें बिल्कुल भी गीलापन नहीं रहना चाहिए, नहीं तो हमारे लड्डू ज़्यादा दिन तक नहीं रहेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें मलाई का बिल्कुल भी गीलापन नहीं रहा है, ये पहले की तरह बिल्कुल सूखा हो चुका है आटा। जो हमने इसमें ड्राई फ्रूट डाले थे वो भी अच्छे से अभी इसमें रोस्ट हो चुके हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ येलो फूड कलर। ये डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं। कलर को मैंने दूध में ही अच्छे से मिक्स करके डाला है। कलर को भी हम अच्छे से अभी इसमें मिक्स करेंगे और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये इस तरह से कलर मिक्स हो चुका है। लड्डू का जो मिक्स है वो अभी पूरी तरह से रेडी हो चुका है। अब हम गैस की आंच को बंद करेंगे और इस कढ़ाई को नीचे उतार लेंगे। इसको दो मिनट के लिए मैंने चलाया है ताकि ये हल्का ठंडा हो जाए। इसको हमें बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ तगार यानी कि भूरा। ये भी मैंने एक cup plus one fourth cup डाला है। आप जितना मीठा पसंद करते हैं उस हिसाब से आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं तगार। और इसको भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें। इससे हमारे लड्डू का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, बिल्कुल भी मुंह में चिपकते नहीं है ये लड्डू। अगर आप यहाँ पर तगार यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर पिसी हुई चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे मैंने ये तगार घर में ही बना के रेडी की है। आप इसमें मिल्क पाउडर का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप इसी समय पे मिल्क पाउडर डाल सकते हैं और इसको हम अच्छे से अभी मिक्स करेंगे।
जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तब हम इसको इस तरह से दबाएंगे। कढ़ाई में ही रखना है हमें इसको अभी। और देखिए इस तरह से दबाने से इसमें जो गर्माहट है उसमें हल्का गीलापन आएगा और जो हमारे लड्डू हैं वो बहुत ही अच्छे से बन जाएंगे। अच्छे से दबाने के बाद अब हम इसको कवर करके रख देंगे दस मिनट के लिए। करीब दस से बारह मिनट हो चुका है और ये अभी भी हल्का गर्म है। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर और इसको भी हम अच्छे से अभी मिक्स करेंगे। लड्डू का जो मिक्स है अभी थोड़ा सूखा लग रहा है, तो इसलिए अभी हम डालेंगे इसमें गरम किया हुआ दो से तीन चम्मच घी। आप यहाँ पर घी का ही इस्तेमाल कीजिए। अगर आप इसमें दूध का इस्तेमाल करेंगे तो हमारे लड्डू ज़्यादा दिन तक नहीं टिकेंगे। और घी डालकर भी हम इसको बहुत ही अच्छे से अभी मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद भी अगर आपको लगे इसमें घी की ज़रूरत है, लड्डू नहीं बन रहे हैं, तो आप इसमें और भी एक या दो चम्मच घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और आप यहाँ पर देख सकते हैं यह लड्डू अच्छे से अभी बन रहे हैं। तो अभी हम इसी तरह से इसके लड्डू बनाएंगे और घी का इस्तेमाल यहाँ पर अभी नहीं करेंगे हम। आपको जितने बड़े छोटे लड्डू चाहिए उतना आप मिश्रण हाथ पे लेके उसको आप इस तरह से शेप दे सकते हैं और ऊपर से इस तरह से डेकोरेट कर सकते हैं पिस्ता से। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना गोल हमारा लड्डू बनके रेडी हो चुका है। बहुत ही पौष्टिक और हेल्दी हमारा गेहूं का लड्डू रेडी हो चुका है। इसी तरह से मैंने सारे लड्डू बना करके रेडी किए हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इसको ऊपर से तगा से डेकोरेट किया है। अब मैं आपको एक लड्डू तोड़ के दिखाती हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं लड्डू हमारे बहुत ही दानेदार और हेल्दी बन के रेडी हो चुके हैं। इस लड्डू को आप आठ से दस दिन के लिए फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी एक खराब नहीं होंगे ये लड्डू। आशा करती हूँ आपको ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।